नमस्कार छात्रों, आप सभी का हिंदी के तासिका में हार्दिक हार्दिक स्वागत। छात्रों, आज हम अध्ययन करेंगे हिंदी सुलभ भारती आठवीं कक्षा की पहली कविता है मातृभूमि का, जिसके रचयिता है राम प्रसाद बिस्मिल। मातृभूमि के बारे में आपको कुछ और जानकारी देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मातृभूमि के बारे में आप सब बचपन से सुनते आ रहे हैं और अक्सर हम सब मातृभूमि के लिए अपनी जान तक न्यौछावर करने के लिए तैयार होते हैं। मातृभूमि के लिए न जाने हर एक व्यक्ति क्या क्या करते हुए दिखाई देता है। तो चलिए इसी मातृभूमि को समर्पित किया हुआ राम प्रसाद बिस्मिल द्वारा हे मातृभूमि इस कविता का अध्ययन हम आज शुरू करते हैं। देखिए, पहली दो पंक्ति मैं आपको बताऊंगी, उसके बाद उनमें आए हुए कठिन शब्दों का अर्थ बताऊंगी और उसके बाद दो पंक्तियों का सरल हिंदी में अर्थ मैं आपको बताऊंगी। हे मातृभूमि, तेरे चरणों में शीश नवाऊं। हे मातृभूमि, कवि कह रहे हैं, हे मातृभूमि तेरे चरणों में मैं अपना शीश, शीश का मतलब है सिर या सर, नवाऊ, नवाऊ का मतलब होता है झुकाना। हे मातृभूमि तेरे चरणों में मैं अपना सिर या शीश झुकाना चाहता हूँ। हमें किसके आगे अपना सिर झुकाना चाहिए छात्रों? जो हमारे लिए आदरणीय हो, उनके आगे हमें अपना सिर झुकाना चाहिए। तो कवि यहाँ पर अपना सिर किसके आगे झुकाना चाहते हैं? तो मातृभूमि के आगे वे अपना शीश या सिर झुकाना चाहते हैं। सिर, शीश का मतलब है सिर और नवाऊ का मतलब है झुकाना। हे मातृभूमि तेरे चरणों में सिर नवाऊ, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरे शरण में लाऊं। अक्सर हम किसी से मिलने जाते हैं तब उसे हम कुछ ना कुछ भेंट अवश्य लेकर जाते हैं, या आपकी भाषा में हम कहेंगे अगर हम किसी के घर जाते हैं तो उनके लिए कोई ना कोई गिफ्ट हम ज़रूर लेके जाते हैं। तो यहाँ पर भी कवि जब अपनी मातृभूमि को मिलने के लिए जाएंगे उस समय कवि कहते हैं कि मैं मातृभूमि को भेंट लेकर जाने वाला हूँ, लेकिन ये भेंट क्या है? तो ये भेंट है भक्ति की। भक्ति मतलब कि भक्ति का मतलब होता है किसी भक्त ने अपने भगवान पर की हुई जो प्रार्थना होती है, उसी को हम भक्ति कर सकते हैं। तो यहाँ पर कवि अपने ही कवि यहाँ पर कह रहे हैं कि मैं जब तुम्हें मातृभूमि मिलने आऊँगा, तब मैं तुम्हें भक्ति स्वरूप भेंट लेकर आऊँगा और सीधा तेरी शरण में आऊँगा। यानी मातृभूमि के आगे कवि यहाँ नतमस्तक होना चाहते हैं। यही बात पहले दो पंक्तियों में कवि ने बताई हुई है। देखिए, आगे चलते हैं, आगे की दो पंक्तियाँ। माथे पे तू हो चंदन, यानी कि कवि यहाँ पे कहना चाहते हैं, चंदन का मतलब आप सब जानते हैं, चंदन जो हमें शीतलता देता है वो है चंदन। चंदन की अलग अलग प्रकार की कॉस्मेटिक क्रीम हम जानते हैं, चंदन के अलग अलग गुणधर्म हम जानते हैं, चंदन के पेड़ के बारे में हम सब जानते हैं, चंदन हमें शीतलता देता है। तो कवि यहाँ पे कहता है, माथे पे तू हो चंदन, यानी जब जब है मातृभूमि तुझे मैं अपने सर पर या अपने माथे पर लगाऊंगा, उस समय मुझे चंदन की तरह एहसास होगा। छाती पे तू हो माला, हे मातृभूमि मैं तुम्हें अपने छाती पर माला बन के पहनूंगा और इस प्रकार मैं खुद को तुम्हारा अनुभव करूंगा। जिह्वा जिह्वा पे तू, जिह्वा पे गीत तू हो मेरा। जिह्वा यानी जबान, या उसे हम जीभ भी कह सकते हैं। और कवि चाहता है कि मेरे जबान पर, मेरे जिह्वा पर, मेरे जीभ पर तेरा ही गीत होना चाहिए, हे मातृभूमि, तेरा ही नाम मैं गाऊं। इस प्रकार कवि यहाँ मातृभूमि के आगे नतमस्तक होके मातृभूमि के गीत अपने जिह्वा द्वारा, अपने जबान द्वारा गाना चाहता है और मातृभूमि को शरण जाना चाहता है। आगे की दो पंक्तियां देखते हैं। जिससे सपूत उपजे, सपूत, सपूत मतलब सुपुत्र, सु मतलब जो अच्छे, पुत्र मतलब संतान, यानी कि जो अच्छे पुत्र है वो इसी मातृभूमि पर उपजे है। उपजे का मतलब है पैदा होना, निर्माण होना। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि हे मातृभूमि, मेरे इस मातृभूमि पर, मेरे इस ज़मीन पर अनंत अनंत ऐसे सपूत यानी अच्छे पुत्रों का यहाँ पर निर्माण हो चुका है। तो ऐसे महान और अनंत ऐसे सुपुत्र कौन हैं? आगे उन्होंने बताया है, श्री राम कृष्ण जैसे, राम और कृष्ण के बारे में कौन नहीं जानता? हम सब जानते हैं कि राम और कृष्ण का चरित्र किस प्रकार रहा है। तो इस प्रकार राम कृष्ण जैसे महान पवित्र सुपुत्रों का जन्म मातृभूमि, मेरे मातृभूमि में हुआ है। उस धूल को मैं तेरी नीच शीश पे चढ़ाऊं। यानी कवि चाहता है कि हे मातृभूमि, तुम्हारी जो धूल है उस धूल को मैं नीच, नीच का मतलब है नित्य, हर रोज, शीश पे चढ़ाऊं, यानी मैं हर रोज तुम्हारे धूल से अपने सिर पर, अपने माथे पर तिलक लगाना चाहता हूँ। इस प्रकार पहली छह पंक्तियों में कवि मातृभूमि के लिए कुछ इस प्रकार कह रहे हैं, जैसे कि पहले दो पंक्तियों में कह रहे हैं कि मातृभूमि तेरे चरणों में कवि क्या करना चाहता है, अपना सिर झुकाना चाहता है। कवि जब भी मातृभूमि के लिए मिलने के लिए जाएगा, उस समय कवि मातृभूमि को भक्ति रूपी भेंट लेकर जाएगा और यहाँ पर कवि मातृभूमि के शरण में जाएगा, यानी नतमस्तक होगा। अगले दो पंक्तियों में बताया है कि कवि यहाँ पर मातृभूमि को अपने माथे पर लगाना चाहता है, क्योंकि कवि के अनुसार मातृभूमि चंदन के समान सुवासिक है और इस प्रकार ये चंदन सुवासिक होने के अलावा शीतलता भी देता है, इसीलिए ये चंदन अपने माथे पर लगाएगा। और यहाँ पर कवि की इच्छा है कि मातृभूमि तुम मेरे गले में माला बनकर रहो। इस प्रकार मेरा भी क्या हो जाएगा यहाँ पर, मेरा भी इस प्रकार यहाँ पर कवि अपनी ही इच्छा कामना व्यक्त कर रहे हैं कि धरती तुम मेरे गले में माला के समान आ जाओ। और इस प्रकार अगले पंक्ति में कवि कहना चाहता है कि मेरे जबान पर, मेरे जिह्वा पे तुम्हारा ही गीत होना चाहिए और मैं तुम्हारा ही नाम लेकर गीत स्वर गाऊंगा। अगले दो पंक्तियों में यहाँ पर कवि ने बताया है कि मेरी मातृभूमि इतनी महान है, इतनी महान है कि यहाँ पर न जाने राम कृष्ण जैसे कितने अनंत ऐसे सुपुत्र, अच्छे पुत्रों का यहाँ पर निर्माण हुआ है। और ऐसे मातृभूमि की धूल यहाँ पर कवि निज यानी हर रोज नित्य अपने शीश यानी सर पर, माथे पर चढ़ाना चाहता है, यानी कि तिलक करना चाहता है, लगाना चाहता है।
पहले छह पंक्तियों को एक बार रिवाइज करने के बाद हम फिर से सातवीं और आठवीं पंक्ति का अध्ययन करते हैं। माई समुद्र जिसकी पद रज को नित्य धोकर, यानी कि हे मातृभूमि, तुम इतनी महान हो, इतनी महान हो कि समुद्र भी हर रोज तुम्हारे पैर धोता है। तुम महान माता के समान हो और तुम्हारे पैर हर रोज यहाँ पर समुद्र धोता है। करता प्रणाम तुझको मैं वे चरण दबाऊं। कवि की यहाँ पर इच्छा दिखाई दे रही है कि मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ और मैं तुम्हारे चरण दबाना चाहता हूँ। इस प्रकार यहाँ पर कवि ने कहा है कि हे माई, हे माँ, हे माता, मातृभूमि, तुम इतनी महान हो कि समुंदर तक तुम्हारे हर रोज़ नित्य यानी हर रोज़ पैर धोने के लिए आता है और मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ और मैं तुम्हारे चरण दबाना चाहता हूँ। अगले दो पंक्तियाँ देखिए। सेवा में तेरी माता मैं भेद भाव तजकर। तजकर का मतलब है त्याग कर देना या त्यागना या त्याग देना, उसे हम मराठी में कह सकते हैं सोडून देने। यहाँ पर कवि कहना चाहता है सेवा में तेरी माता, यानी कि मैं तुम्हारे सेवा में हाजिर हो गया हूँ। और किस प्रकार हाजिर हो गया हूँ, मैंने मेरे अंदर जो भी भेदभाव है, ये काला, ये गोरा, ये ऊंच, ये नीच, ये पैसे वाला, ये गरीब, ये भेदभाव मैंने तज दिए हैं, यानी मैंने ये सब त्याग कर दिया है और इस प्रकार मैं तुम्हारी सेवा के लिए यहाँ पर आया हूँ। वह पुण्य नाम तेरा प्रतिदिन सुनू सुनाऊँ, यानी कि तुम्हारा जो नाम है वो अत्यंत पुण्य ऐसा नाम है मातृभूमि, और प्रतिदिन यानी हर दिन मैं तुम्हारा नाम खुद भी सुनूंगा और औरों को भी सुनाना चाहता हूँ। आखिरी दो पंक्तियाँ देखिए। तेरे ही काम आऊँ, तेरा ही मंत्र गाऊँ, मन और देह तुझ पर बलिदान मैं जाऊँ। यानी कवि यहाँ पर कहना चाहते हैं कि हे मातृभूमि, मेरे शरीर में जब तक सांस रहेगी तब तक मैं तुम्हारे ही काम आना चाहता हूँ, तुम्हारा ही मंत्र यानी तुम्हारा ही गुणगान करना चाहता हूँ, और जब तक मेरा मन और देह है तब तक ये तुम पर बलिदान होता रहेगा, न्योछार होता रहेगा, तुम पर सर्वस्व मेरा, सर्वस्व मेरा न्योछार होता रहेगा। इस प्रकार यहाँ पर कवि अपना सब कुछ मातृभूमि के लिए न्योछार करना चाहते हैं।
इस प्रकार यहाँ पर आखिरी छह पंक्तियों में कवि ने अपनी किस प्रकार की इच्छा व्यक्त की है। कवि यहाँ पर मातृभूमि को कह रहे हैं कि तुम माई हो, यानी कि हम माँ को अलग अलग नाम से पुकारते हैं, तो कवि ने यहाँ मातृभूमि को माई कहा है। तुम इतनी महान हो, इतनी महान हो कि समुंदर तक तुम्हारे पैर धोने के लिए आ गया है। ऐसे महान माता को मैं प्रणाम करता हूँ, तेरे मैं चरण दबाना चाहता हूँ। यहाँ पर कवि माँ की मातृभूमि की सेवा में आ गया है, लेकिन सेवा में आने से पहले सभी भेदभाव उसने छोड़ दिए हैं, त्याग कर दिया है। और इस प्रकार यह कवि हर रोज़ इस मातृभूमि का पुण्य जो नाम है वो हर दिन सुनेगा और दूसरों को भी सुनाएगा। और आखिरी पंक्तियों में कवि ने यहाँ पर कहा है कि मैं हर समय तुम्हारे ही काम आऊँ और तुम्हारा ही मंत्र यानी तुम्हारा ही गुणगान, तुम्हारा ही मंत्र मैं हर रोज़ जपना चाहता हूँ। और कवि की आखिरी इच्छा है कि जब तक मेरा ये आत्मा, मन यानी आत्मा और देह रहेगा, तब तक मैं तुझ पर बलिदान होऊं। इस प्रकार मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व देने के लिए कवि की इच्छा यहाँ पर दिखाई दे रही है। हमें इस प्रकार कवि से प्रेरणा लेकर मातृभूमि के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ करना चाहिए। धन्यवाद। आशा है आपको मेरी पढ़ाई हुई कविता समझ आई होगी।